क्या आप डिप्रेस्ट है? डिप्रेशन एक बहुत ही सीरियूस मेंटिल कंडिशन है जो आपकी लाइफ को एहम रूप से प्रभावित कर सकती है कभी-कभी आपका मूड अच्छा नहीं होता या आप उदास वील करते हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि आपको डिप्रेशन है डिप्रेशन एक लनिकर कंडिशन है और उसके कई लक्षन है तो जानते हैं कुछ ऐसे सिंटम्स जिससे आप पता कर सकते हैं कि क्या आप वाकई में डिप्रेस्ट हैं? नाबर वान फटीग, ठकान क्या आपने कभी ऐसे दिन experience किये हैं जब आपने पूरा दिन बेट पर लेटे हुए बता दिया? पूरे दिन rest करने के बावजूद आपके अंदर energy की कमी महसूस होती है और ऐसा लगता है जैसे जमीन पर पैर रखते ही आप नीचे गिर जाएंगे मानो gravity का असर सबसे ज़्यादा आप महसूस कर रहे हो हो सकता है कि पूरे दिन आपको बहुत सारे काम हो बट काम तो दूर की बात आप बेट से उड़ भी नहीं पाते ये depression का sign है depression आपकी diet को भी affect करता है depression के दौरान आप एक अजीब सा खालीपन महसूस करते हैं जो आपके feelings, emotions, thoughts सबको बिलकुल नम कर देता है इस खालीपन को मिटाने के लिए आप अपना मन खाने में लगाते हो कभी chocolates, कभी ice cream, कभी cakes क्योंकि आपको लगता है कि इससे आपको अच्छा महसूस होगा या फिर इसका उल्टा भी हो सकता है कि आपके emotions आपकी body को इस तरह से चकर लेते हैं कि भूख प्यास सब मिट जाती है ये दोनों symptoms extremely unhealthy है क्या आप पूरे दिन bed पर लेटे लेटे अपनी कमियों के बारे सोचते रहते हैं अपनी personality या अपनी life से satisfied ना होने के कारण आप खुद को hate करने लगते हैं खुद को लेकर आपकी insecurities इतनी बढ़ जाती है कि सब कुछ खत्म कर देना ही सबसे आसान लगता है मेभी आपको लगता है कि आपकी life में कुछ special नहीं है अगर आप खुद को नुकसान पहुचाएंगे तो किसी को कोई फर्क नहीं पड़ेगा बट ये एक critical stage of depression है विश्वास करना मुश्किल है लेकिन छोटी सी छोटी चीजे भी दुनिया पर एक बड़ा प्रभाव डाज सकती है आपके friends and family आपकी बहुत परवा करते हैं और अगर आप उनसे दूर हो गए तो आपको बहुत miss करेंगे कभी-कभी depression में emotions numb हो जाती है कुछ लोग हसना, मुस्कुराना, खुश होना, सब भूल जाते हैं पहले जिन चीजों से खुशी मिलती थी अब वो फीकी लगने लगती है किसी भी चीज में मन नहीं लगता कोई भी चीज या activity हमें interesting नहीं लगती ये भी depression है नमबर फाइव, introversion studies के अनुसार जो लोग introvert होते हैं, उनके लिए depression के chances ज्यादा है introvert का मतलब है वो लोग जो कम होते हैं, दूसरों के सामने खुल कर बात नहीं करते हैं और अकेले रहना पसंद करते हैं वो अपनी problems को दूसरों से share करने में हिचके चाते हैं और अंदर ही अंदर घुटते रहते हैं अगर आप इन में से कोई भी एक symptom experience कर रहे हैं, तो अपने friends या family members से अपनी problems discuss करें, या किसी medical professional से help लें, so that आपको सही guidance मिले प्लीस कॉमेंट क्या आप How to Fight Depression पर वीडियो देखना चाहेंगे ऐसे यौर वीडियो गेए इसे यौर वीडियो के लिए, प्लिस स्च्राइएँ.